Hello students, how are you all? Today's our subject is English semester 2. So let's start. Page number 4 and today's our first topic is let us revise fill in the missing letters. So students हमने पहले missing letters सीखे हैं ना तो आज हम उसका रिवाइज करेंगे सो let's start. देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है तो यहाँ पर फर्स्ट लिखा हुआ है ए ए फॉर एप्पल तो ए के बाद क्या आता है? ए के बाद आएगा बी तो हम यहाँ पर लिखेंगे बी फिर देखिए सी लिखा हुआ है तो सी के बाद आएगा डी डी तो फिर यहाँ क्या लिखा हुआ है? ई तो ई के बाद क्या आता है? एफ़ तो यहाँ पर हम लिखेंगे एफ़ जी देखिए लिखा हुआ है, और जी के बाद क्या आता है? तो जी के बाद आता है एच फिर है आई आई के बाद क्या आएगा? आई के बाद आएगा जे तो हमने यहाँ पर लिख दिया जे फिर है के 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 बाद आएगा एल एम लिखा हुआ है यहाँ पर एन भी लिखा हुआ है एन के बाद आएगा ओ फिर लिखा हुआ है पी तो पी के बाद क्या आएगा? पी आफ्टर क्यू फिर आर देखिए क्यू के बाद आता है आर तो आर लिखा हुआ है। आर के बाद आएगा एस फिर है टी टी लिखा हुआ है, फिर हम लिखेंगे you we लिखा हुआ है, फिर हम यहाँ पर लिखेंगे डब्ल्यू एक्स लिखा हुआ है, फिर लिखेंगे वाई फिर लास्ट में है जेड तो इस तरह से ये ए बी सी डी का जो फिल इन द ब्लैंक्स है, वो आपको यहाँ पर राइट डाउन करना है ओके फिर है fill in the blanks with A E I O और यू ये जो फिल इन द ब्लैंक्स दिख रहे हैं ये ए ई आई ओ यू ये सब क्या है हमारे वॉवेल्स ये फाइव वॉवेल्स है ना हमारे ए ई आई ओ यू तो ये फाइव वॉवेल्स के साथ हमें ये फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है okay so let's start first लिखा हुआ है ए सी डैश पी तो कौन सा स्पेलिंग है ये? ये है कप का। तो सी के बाद आएगा U C U P cup I S is O N on T H E the a cup is on the ये देखिए ये कप है, कप किसके ऊपर पड़ा है? ये पप के ऊपर तो P U P pup a cup is on the pup फिर है द ये क्या है? डॉग डी लिखा हुआ है, फिर कुछ नहीं है, फिर है जी तो हम यहाँ पर लिख लेंगे O the dog I S is O N on T H E the ये डॉग किसके ऊपर है? लॉक लॉक के ऊपर तो एल लिखा हुआ है, फिर हम लिखेंगे ओ फिर है G L O G log the dog is on the leg dog किसके ऊपर है? लॉग के ऊपर।
फिर है टी एच ई द, ये क्या है? कैट, तो कैट का फर्स्ट लेटर सी लिखा हुआ है। फिर हमने यहाँ पर लिखा ए, फिर आया T, the cat S I T S sits O N on T H E the, the cat sits on the, cat किसके ऊपर बैठी है? ये क्या है? मैट, रजाई, एम लिखा हुआ है। फिर हम लिखेंगे ए, फिर लिखा हुआ है T, mat, the cat sits on the mat, cat जो है वो रजाई के ऊपर बैठी है। L E N len, I S is a, len is a, क्या है? R red, R E D red. फिर ये क्या है? Hen, H E N hen, len is a red hen. फिर है I S double E C a, I C अ, ये कौन सा कलर है? पिंक, तो पिंक का पी लिखा हुआ है। फिर हम लिखेंगे I N के पिंक, ये क्या है? पिंक कलर की फिश, तो फिश का एफ लिखा हुआ है। फिर हमने लिखा I S H fish, I see a pink fish, मैंने पिंक कलर की फिश देखी। तो स्टूडेंट्स इसी तरह ये फिल इन द ब्लैंक्स हमें इस बुक में अच्छे से राइट डाउन करना है, ओके। फिर नेक्स्ट है हेलो। हेलो का मीनिंग्स होता है नमस्ते। किसी को भी हम मिलते हैं ना जब, तब पहले हमें उन्हें हेलो कहना होता है। फिर ये देखिए अपना इंट्रोड्यूस कर रहा है। I A M M R A V I Ravi, I am Ravi. ये बोल रहा है मैं रवि हूँ। T H I S this, I S is, M Y my, R O B O B O T robot, this is my robot. ये मेरा रोबोट है। ये रवि है ना जो, वो अपना इंट्रोड्यूस कैसे कर रहा है? I am Ravi, this is my robot. मैं रवि हूँ, ये मेरा रोबोट है। अगर हमें किसी को भी अपना इंट्रोड्यूस देना होता है ना, तो पहले ऐसे बोलते हैं I am, फिर जो भी आपका नाम हो तो वो फिर नाम बोलना होता है, ओके। तो इसी तरह से आप भी अपना इंट्रोड्यूस देने की प्रैक्टिस करना। एंड नेक्स्ट है read and enjoy the rain. ये द रेन की पोएम हम रीड करेंगे। The rain is raining all around, the rain is raining all around. It falls on field and tree, it falls on field and tree. It rains, it rains on the umbrella here, it rains on the umbrella here, and on the ships at sea, and on the ships at sea. Next है a little bird. Once I saw a little bird come hop, hop, hop. So I cried, little bird, will you stop, stop, stop? I went to the window to say, how do you do? But it shook its little tail and far away it flew. ये राइम्स आपको सिर्फ ओरली लर्न करनी है।
नेक्स्ट है fun time, join the dots, colour the picture. यहाँ पे देखिए पिक्चर दिख रहे हैं हमें और वो सारे डॉट डॉट में, तो पहले ये सब डॉट डॉट को ज्वाइन कर देना है और फिर उसमें हमें कलर कर देना है। ओके सो स्टूडेंट्स, अभी जितने हमने सारी एक्टिविटीज़ की है ये सब आपको आपकी English की टेक्स्ट बुक में अच्छे से राइट डाउन करनी है। Okay, thank you.